Hello everyone, I am Akash Gaur, welcome back to your Indian medical lecture. Guys नया टॉपिक लेकर आया हूँ मैं, Eyes एनाटॉमी फिजियोलॉजी दोनों डिस्कस करूंगा। Eyes का क्या काम होता है, जिसे हिंदी में मानव नेत्र कहते हैं। गाइस हिंदी और इंग्लिश दोनों दोनों भाषाओं का कॉम्बिनेशन मेरी वीडियो रहती है। एक बार मेरे चैनल को विजिट करके देखो, सारी एनाटॉमी फिजियोलॉजी आपको हिंदी प्लस इंग्लिश लैंग्वेज में मिलेगी। साथ ही साथ में आपको नोट्स भी वहाँ पे अवेलेबल हो जाएगी। देखिए गाइस, मानव नेत्र होता क्या है? मानव नेत्र संवेदनशील अंग होता है, यह देखने में मदद करता है। सिंपल बात है कि जो Eyes होता है, eyes is a sensory organ. क्या है Eyes गाइस? सेंसरी ऑर्गन होता है, which is responsible for vision. Guys किसके लिए रिस्पॉन्सिबल होता है ये? It is a responsible for vision. Vision मतलब हमारे देखने की प्रक्रिया में जो हम देख के विजिबलाइज करते हैं, विजिबलेशन की प्रोसेस में हमारी Eyes की Eyes जो है हमारी मदद करती है, ठीक है, हम किसी चीज़ को देख पाते हैं, ठीक है। तो संवेदनशील अंग मतलब होता है सिंपली सेंसरी ऑर्गन होता है, सेंस करता है, ठीक है, किसी चीज़ों को देखता है, सेंस करता है। क्लियर है? नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट लाइन पढ़ता हूँ इसी में। मानव के मानव में दो नेत्र होते हैं जो कि ऑर्बिटल कैविटी में स्थित होते हैं, ठीक है। ऑर्बिटल कैविटी क्या होती है गाइस? जो हमारी जो Eyes है ना, ये Eyes अंदर धसी हुई रहती है, जो खाली जगह रहती है उसे हम लोग क्या बोलते हैं? ऑर्बिटल कैविटी उसे बोलते हैं। Human has two eyes which is located in orbital cavity. Guys जो कहाँ लोकेटेड है गाइस? सिंपली लोकेटेड है वो ऑर्बिटल कैविटी। ऑर्बिटल कैविटी याद रखना, आप ये क्वेश्चन कभी कभी एग्जाम में पूछते हैं कि ऑर्बिटल कैविटी क्या होती है, जहाँ पे हमारी Eyes अंदर लोकेटेड होती है उस वाले हिस्से को, उस वाली जगह को हम लोग ऑर्बिटल कैविटी कहते हैं। क्लियर है? नेक्स्ट लाइन पे पढ़ता हूँ। यह केवल यह ओवल आकृति की होती है एवं इसका क्षेत्रफल 2.5 सेंटीमीटर होता है। बोलना है कि जो ये ओवल शेप की होती है, जो हमारी आई से ओवल यानी कि गोल होती है, और इसका डायमीटर कितना होता है गाइस? 2.5 सेंटीमीटर। याद रखना guys, diameter is a important part कि इसका जो डायमीटर है 2.5 सेंटीमीटर का होता है। जल्दी से आप लोग इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए प्लीज़, जल्दी से आप लोग इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। मैं साइड से हो जाता हूँ गाइस, इसका प्लीज़ आप लोग स्क्रीनशॉट ले लीजिए। I hope कि आप लोगों ने स्क्रीनशॉट ले लिया होगा गाइज, क्योंकि स्क्रीनशॉट लेने से आप लोग इजीली बाद में पढ़ सकते हो और उस चीज़ का आप लोग बाद में नोट्स भी वहाँ पे बना सकते हो। क्लियर हुआ गाइज? एक बार मैं रिपीट कर देता हूँ। मानव नेत्र होता है, संवेदनशील अंग है, eyes is a sensory organ होता है। मानव दो नेत्र होते हैं, राइट एंड लेफ्ट, और ये कहाँ पे लोकेटेड होते हैं? सिंपली गाइस ये हमारी ऑर्बिटल कैविटी यानी कि आंखों के अंदर जो धसी होती है उसे ऑर्बिटल कैविटी कहते हैं। ऑर्बिटल कैविटी में लोकेटेड होते हैं। यह ओवल आकृति के, तो ओवल मतलब गाइस गोल होते हैं, गोल शेप के होते हैं, और इसके जो डायमीटर है 2.5 सेंटीमीटर का डायमीटर होता Eyes का। क्लियर है? नेक्स्ट नेक्स्ट पेज बढ़ता हूँ।
नेत्र की संरचना। अब सिंपली हम लोग को एनाटॉमी भी डिस्कस करनी है, फिजियोलॉजी भी डिस्कस करनी है। मीन्स नेत्र की संरचना का मतलब जो हमारी Eyes है उसका कैसा स्ट्रक्चर होता है गाइस वो समझिए आप लोग। महत्वपूर्ण अंग, ठीक है, सबसे पहले उसमें आते हैं एसेसरीज ऑर्गन, ठीक है, क्या एसेसरीज होती है, क्या एसेसरी ऑर्गन होते हैं गाइस उसमें। आंख बोहो यानी कि आईब्रोस, ये हमारी आईब्रोस होती है, ये भी Eyes का ही पार्ट होता है गाइस, ठीक है। क्या काम होता है मैं बता रहा हूँ आगे। पलके, जो हमारी जो पलके हैं ना गाइस, ये भी Eyes का ही पार्ट होता है। Lacrimal gland guys, lacrimal gland क्या होता है, सिंपली हमारी Eyes के अंदर एक ग्लैंड होती है जो कि टीयर सिक्रेट करती है, आंसू जिससे निकलता है ना उसे हम लोग लैक्रिमल ग्लैंड कहते हैं, ठीक है। देन एसेसरीज ऑर्गन के बाद हम नेत्र की परतें, लेयर ऑफ Eyes पढ़ेंगे। लेयर ऑफ Eyes में हम लोग को क्या पढ़ना है, Eyes में क्या क्या लेयर है, कैसा स्ट्रक्चर है Eyes का, अंदर से Cornea क्या है, Retina क्या है, सारी चीज़ें डिस्कस करूंगा गाइस, ठीक है। तो परत में हम लोग को तीन परतें, ऊपरी परत यानी कि आउटर लेयर डिस्कस करनी है, मध्य परत यानी कि मिडिल वाली, और सबसे लास्ट वाली परत है गाइस आंतरिक लेयर, आंतरिक परत यानी कि इनर लेयर। इनर लेयर को भी गाइस यहाँ पे हम लोग सिंपली डिस्कस करने वाले गाइस, ठीक है। तो इसमें सिंपली हम लोग को तीन दो चीज़ों को मैं ध्यान रखना है। एक तो महत्वपूर्ण ऑर्गन, एसेसरी ऑर्गन क्या होते हैं, पलकें होती है, आई Eye Lids होती है। Eye Lids का मतलब ये होता है गाइस, पलके को इंग्लिश में Eye Lids बोलते हैं, ठीक है। लेक्रिमल ग्लैंड होती है गाइस यहाँ पे नेत्र में आउटर लेयर, मिडिल लेयर और इनर लेयर, तीनों लेयरों के बारे में हम लोग को वन बाय वन करके डिस्कस करना होगा। तो गाइस इसका भी एक स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फिर मैं इसके आगे बढ़ता हूँ, एक एक स्ट्रक्चर आपको समझाने वाला हूँ। जल्दी से आप लोग स्क्रीनशॉट ले लीजिए। नेक्स्ट बढ़ता हूँ मैं। सबसे पहले हम महत्वपूर्ण ऑर्गन यानी कि जो एसेसरी ऑर्गन है वो कौन कौन से होते हैं वो डिस्कस करते हैं यहाँ पे। देखो गाइस, आँख बोहो यानी कि यहाँ पे हम लोग सिंपली आईब्रोज के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। गाइस आईब्रोज क्या होती है उसको समझो। इसमें छोटे छोटे हेयर फॉलिकल उपस्थित होते हैं और इन eyebrow hair follicles are located. देखो हमारी Eyes है ये, इसमें क्या होता है छोटे छोटे हेयर फॉलिकल, फॉलिकल का मतलब क्या छोटे छोटे जो हेयर होते हैं ना उनको हम लोग सिंपली यहाँ पे हेयर फॉलिकल्स बोल रहे हैं, ठीक है, हेयर फॉलिकल्स होते हैं। नेक्स्ट चीज, यह नेत्र को धूल से बचाता है, it is prevent the eyes from the dust, ठीक है गाइज। हमारी जो Eyes है, हमारी Eyes को किससे प्रिवेंट करके रखेगा गाइज, ये Eyes को डस्ट यानी कि जो धूल मिट्टी वगैरह है हमारी आईब्रोज इजीली उसको Eyes के अंदर इंटर नहीं होने देती गाइस, मतलब हमारी Eyes को प्रोटेक्ट करके रखेगी डस्ट से। इंपॉर्टेंट काम होता है आईब्रोज का, या है बोहो जिसे हिंदी में कहते हैं। जल्दी से आप लोग इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फिर मैं आगे बढ़ता हूँ। जल्दी जल्दी गाइस आप लोग स्क्रीनशॉट लेते रहिएगा, क्योंकि यहाँ गाइस यहाँ पे स्क्रीनशॉट आप लोग लोगे ना तो ही चीज़ आपको समझ में आएगी। जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लो।
गाइस प्लीज़ कमेंट्स जरूर कर दिया करो यार, कमेंट्स आप मेरे लिए तो बहुत इंपॉर्टेंट है आपके कमेंट्स, ठीक है। आँख यानी कि बोहो जो हमें डिस्कस कर। अब आते हैं हम लोग एसेसरी ऑर्गन में नेक्स्ट, पलके जिन्हें आईलिड्स कहते हैं गाइस। आईलिड्स क्या होती है गाइस? सिंपली यह पतली त्वचा की परत के ऊपर पाए जाते हैं, ठीक है। यह it is lined by thin layer of skin, ठीक है। ये कैसे होता है गाइस? लाइंड होते हैं थिन लेयर, ठीक है। आईलिड यानी कि पलके, देखो ये रही, ये पतली लेयर है, आपको दिख रही होगी डायग्राम में, पतली सी लेयर है। इसके ऊपर क्या है यहाँ पे सिंपली यहाँ पे लोकेटेड है हमारे हेयर, ठीक है, उसको आईलिड्स जिसे हम लोग बोल रहे हैं, ठीक है। आईलिड्स, ये रही आपकी eyelids, it is lined by thin layer of skin, ये स्किन की थिन लेयर से लाइंड होते हैं। नेक्स्ट, यह नेत्र को सुरक्षा प्रदान करते हैं। डेफिनेटली गाइज आईब्रोज जो होती है वो भी डस्ट से बचाती है। इसी तरह से जो आपकी आईलिड्स यानी कि जो पलकें होती है, ये जो पलकें होती है ना गाइज, ये भी हमारी जो Eyes को है बचा के रखती है, प्रोटेक्ट करके रखती है, छोटे मोटे पार्टिकल डस्ट से बचा के रखेगी। ऐसा नहीं कोई धूल फेंक दिया आँख में पूरी तो अंदर ही नहीं गया, ऐसा होता है। बट हमारी जो आईब्रोज है और ये आईलिड्स है ये हमें प्रोटेक्ट करके रखती है। इसका भी जल्दी से गाइज आप लोग स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फिर मैं यहाँ से आगे बढ़ता हूँ। जल्दी जल्दी स्क्रीनशॉट ले लीजिए गाइस। नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ता हूँ गाइस मैं, लेक्रिमल ग्लैंड। अब हम लोग डिस्कस करेंगे सिंपली लेक्रिमल ग्लैंड क्या होती है। इन्हें अश्रु ग्रंथि भी कहा जाता है, जो it is also called tear gland. अश्रु ग्रंथि यानी कि टीयर ग्लैंड गाइस, इसे कह क्यों रहे? टीयर ग्लैंड कहने का कारण ये है कि क्योंकि गाइस ये टीयर सिक्रेट करती है, ठीक है। कहाँ पे होती है ये देखो, ये रही आपकी लेक्रिमल ग्लैंड, ये रही लेक्रिमल ग्लैंड, ये यहाँ से जो है आपके लेक्रिमल ग्लैंड यहाँ से प्रोड्यूस करेगी, यहाँ से लेक्रिमल ग्लैंड यहाँ पे प्रोड्यूस करेगी, तो ये सारी जगह पे टीयर यानी कि आंसू भर जाते हैं, जो कि हमारी डस्ट होती है ना उसको भी साफ कर देते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन यही इसी में कि यह ग्रंथि दोनों नेत्रों के अंदर होती है, राइट में भी लेफ्ट में भी, दोनों Eyes के अंदर हमारी पाई जाएगी। यह ग्रंथि अश्रु बनाती है जो कि नेत्र को साफ करता है। This gland produce tear which is clean the eyes. ये क्या करती है गाइस, सिंपली हम आ, किस चीज़ का प्रोडक्शन करते हैं, सिंपली प्रोडक्शन करती है गाइस टीयर का। टीयर जो सिक्रेट होंगे ना, ये टीयर हमारी Eyes को क्लीन करेंगे, ठीक है। कुछ भी डस्ट वगैरह आ गई तो कैसे तुरंत हम इसे मुझते हैं, आग बंद करते हैं, तो तुरंत हमारे जो Eyes के थ्रू क्या सीक्रेट होता है, टीयर सीक्रेट होता है। उस टीयर से क्या होता है गाइस, हमारी जो Eyes है ना ये क्लीन हो जाती है, साफ हो जाती है। तो याद रखना गाइस, लेक्रिमल ग्लैंड बहुत इंपॉर्टेंट है कि ये जो अश्रु ग्रंथि होती भी, टीयर ग्लैंड भी इसे बोलते हैं लेक्रिमल ग्लैंड को, ये दोनों Eyes में प्रेजेंट होती है। लोकेशन आप लोग देख सकते हो इसका, जल्दी से आप लोग एक स्क्रीनशॉट ले लीजिए गाइस।
गाइस आपको अगर समझ में आ रहा हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करो मत करो, मेरे चैनल एक बार जाके देखो। आप मेडिकल की किसी भी फील्ड से हो गाइस, नो इंपॉर्टेंट कि आप नर्सिंग हो कि फार्मेसी हो, आप कोई भी हो, आप जिस भी मेडिकल फील्ड से हो, सारे lecture sequentially anat physio microbiology biochemistry आप सिक्वेंशियली हिंदी प्लस इंग्लिश में मेरे चैनल पे मिलेंगे। एक बार आप लोग मेरा चैनल मेरे बोलने पे ओपन करके देखो, सारी चीज़ें आपको क्लियर हो जाएगी गाइस। इसका स्क्रीनशॉट ले लिया होगा आप लोगों ने, तो मैं यहाँ से आगे बढ़ता हूँ। नेक्स्ट चीज़ है गाइस, नेत्र की परतें, लेयर्स ऑफ स्किन। जो हमारी आई है उसकी लेयर कितनी होती है? ऊपरी परत। सबसे पहले हम लोग आउटर लेयर के बारे में डिस्कस करते हैं। यह फाइबर की पतली परत होती है, ठीक है। It is a lined by fibre layer. देखो डायग्राम, ये आपको ऊपर वाली जो ऊपर वाली लेयर है ना, ये पतली लेयर होती है, ठीक है। अभी मैं इसके और भी भाग होते हैं। यह दो प्रकार के भागों से मिलकर बनती है, Cornea और Sclera, ठीक है। जो ऊपरी लेयर है, सुपरफिशियली लेयर है, दो पार्ट होते हैं उसके, एक तो होता है Cornea और एक होता है Sclera, ठीक है। This layer made up two part, cornea and sclera, ठीक है। Sclera क्या होती है, Cornea क्या होती है, इसके बारे में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। इसका स्क्रीनशॉट ले लो जल्दी जल्दी पहले, फिर आगे बढ़ रहा हूँ। तो गाइस अगर यदि आपने कमेंट्स नहीं किया है तो प्लीज़ यार आप कमेंट मुझे करके मेरा फीडबैक आपका जरूर दीजिएगा, किस तरह से मैं पढ़ा रहा हूँ, आप लोग को समझ में आ रहा है या नहीं आ रहा है। अभी वीडियो पोस्ट करो, एक मिनट आप मेरे लिए निकाल सकते हो, मुझे कमेंट्स करके आपका फीडबैक जरूर दीजिएगा। स्क्रीनशॉट ले लिया होगा तो मैं यहाँ से आगे बढ़ता हूँ। Cornea, अब Cornea होता क्या है? यह पारदर्शी परत होती है और यह नेत्र के अंदर आने वाले प्रकाश को मोड़ देती है। देखो गाइस, ये क्या होती है, simply this is a transparent layer which is bend the ray of eyes, ray of light. देखो डायग्राम बताता हूँ गाइस, आपको अगर यहाँ पे ये वाली Cornea दिख रही होगी, ये वाली जो सबसे बाहरी लेयर है ना, सबसे ऊपरी लेयर है, इसको हम लोग ये लिखा हुआ है मैंने Cornea, ये Cornea है। अब ये Cornea क्या करती है गाइस, जो भी लाइट डायरेक्टली हमारी आंखों के अंदर घुसती है उसको ऐसे बेंड कर देती है, ठीक है। ऐसे सीधी नहीं जाएगी, ऐसे बेंड कर देगी, बेंड करके फिर जाएगी, ठीक है। तो बेंड कर देती है तो डायरेक्टली चुभती नहीं है हमारी आंखों में, ठीक है, लाइट है ना। तो याद रखना कि जो Cornea है बहुत इंपॉर्टेंट फंक्शन है Cornea का, कि हमारी लाइट आंखों में आने वाली लाइट्स को गाइस बेंड कर देती है। क्लियर है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट लाइन पे बढ़ता हूँ इसी में। इसका मुख्य कार्य प्रकाश का परावर्तन करना होता है। It is main function is that reflection of reflection, ठीक है, रिफ्लेक्शन ऑफ सन। किसी भी जो रे है उसका रिफ्लेक्ट कर देगी, वो जो मोड़ने वाला जो फंक्शन बताया ना उसको रिफ्लेक्ट कर देगी। बहुत ज़्यादा रोशनी आएगी तो उसे रिफ्लेक्ट कर देगी, थोड़ी बहुत रोशनी को वो अंदर जाने देती है गाइस, ठीक है। तो बहुत इंपॉर्टेंट फंक्शन है Cornea का भी कि पारदर्शी होती है, ट्रांसपेरेंट होती है, और एक इसका मुख्य कार्य क्या है, रिफ्लेक्शन का काम करती है। जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा गाइस, फिर मैं यहाँ से आगे बढ़ता हूँ।
जल्दी से आप लोगों ने अगर स्क्रीनशॉट ले लिया होगा तो मैं आगे बढ़ता हूँ यहाँ से, बहुत इंपॉर्टेंट है Cornea भी आप लोग ध्यान रखिएगा, ठीक है। नेक्स्ट आती है Sclera. अब गाइस Sclera क्या होती है गाइस, जो आंखों के जो चारों तरफ आपको सफेद सफेद हिस्सा जो दिखता है ना, काले वाले की बात नहीं कर रहा हूँ, जो व्हाइट वाला पार्ट है ना, वो पूरा व्हाइट वाला पार्ट को हम लोग क्या बोलते हैं, Sclera के नाम से जानते हैं। तो याद रखना guys, sclera is a important part, ठीक है। Sclera नेत्र का सफेद भाग भी, Sclera को हम लोग क्या बोलते हैं, व्हाइट पार्ट, ठीक है। Sclera also called white part of eyes, इसे हम लोग क्या बोलते हैं, जो हमारी आंख है, हमारी नेत्र है, उसका व्हाइट पार्ट भी हम इसे बोलते हैं गाइस, ठीक है। यह कोलेजन फाइबर से मिलकर बनती है। सिंपली ये किसके फॉर्मेशन, किससे फॉर्मेशन होती है इसकी, कोलेजन फाइबर से मिलकर बनी होती है गाइस ये लेयर, ठीक है। It is made by collagen fibre, ये कोलेजन फाइबरों से मिलकर बनी होती है। इसकी मोटाई एक एम एम होती है, ठीक है। Its thickness is one M M के समथिंग जो गाइज इसकी थिकनेस होती है, आप लोग याद रखना Sclera की, ठीक है। जो व्हाइट वाला पार्ट मैंने बताया ना, ये Sclera जो कि जॉन्डिस में पीला हो जाता है, पीला वाला पार्ट है ना, वो उसकी बात कर रहा हूँ मैं। यह नेत्र गेंद को सुरक्षा, जो हमारी आई है, आई बॉल है, it provide a protection to the eyeball. जो हमारी आई बॉल यानी कि नेत्र गेंद है, इसको क्या करती है, ये सुरक्षा प्रोवाइड करती है, हमारी प्रोटेक्शन करके रखेगी गाइस उसका सिंपली, ठीक है। आई होप कि आपको ये चीज़ समझ में आई होगी। जल्दी से Sclera वाले पार्ट का एक डायग्राम स्ट्रक्चर जो बना हुआ है, सारी चीज़ें, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फिर मैं यहाँ से आगे बढ़ता हूँ जल्दी से। और मुझे पता है गाइज स्क्रीनशॉट बहुत इंपॉर्टेंट है, आप प्लीज़ स्क्रीनशॉट लेते रहिए ताकि आप लोगों को नोट्स बनाने में बहुत आसानी होगी गाइज, ठीक है। एक बार रिपीट कर देता हूँ, नेत्र जो हमारी Sclera होती है, सफ़ेद भाग यानी कि वाइट पार्ट भी कहते हैं, या कोलेजन फाइबर से मिलकर बनी होती है, वन एम एम इसकी थिकनेस होती है और ये नेत्र गेंद यानी कि आई बॉल को सुरक्षा प्रदान करती है। नेक्स्ट बढ़ता हूँ मैं, मध्य परत जिसे बोलते हैं हम लोग मिडिल लेयर। अब गाइस मिडिल लेयर क्या होती है, यह परत वेस्कुलर होती है, ठीक है। सिंपली सबसे पहला पॉइंट है यह वेस्कुलर होती है। नेक्स्ट जो है, इस परत को यूविया भी कहते हैं, ठीक है। It is also called uvea, इसे हम लोग यूविया के नाम से भी जानते हैं। याद रखना गाइस, ये क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है कि यूविया क्या होती है, मध्य जो मिडिल लेयर है उसे यूविया भी कहते हैं, ठीक है। इस परत के कई भाग होते हैं, कौन कौन से, इरिश, इरिश इसका भाग है, अभी बताऊंगा गाइस इरिश क्या है। कोरोइड होता है और स्लेरी बॉडी, स्लेरी बॉडी होता है। ये तीन जो पार्ट है, इरिश और कोरोइड और इरिश, कोरोइड और स्लेरी बॉडी, गाइस ये तीनों पार्ट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इन तीनों को हम लोग डिस्कस करेंगे। पहले स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फिर आगे बढ़ते हैं। जल्दी से गाइस स्क्रीनशॉट ले लीजिए, मुझे पता है स्टूडेंट्स की हालत क्या रहती है, उनको स्क्रीनशॉट नोट्स ज़्यादा चाहिए, नोट्स इंपॉर्टेंट है तो नोट्स आप लेते रहो ना यार, मैं दे रहा हूँ, क्या प्रॉब्लम आ रही है, जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लो। और गाइस कमेंट जरूर कीजिएगा, और मेरे चैनल को लास्ट में वीडियो खत्म होने से पहले एक बार चैनल विजिट करके जाएगा गाइस, कोई भी बिना विजिट करे मेरे चैनल को नहीं जाएगा। आप लोगों के काम की चीज़ें डली हुई, एक बार विजिट करके देख लो, आप लोगों के काम की चीज़ निकले तो ठीक है, नहीं तो कोई बात नहीं ना, ठीक है। आगे बढ़ता हूँ, वैसे मुझे लगता नहीं कि आप लोगों के काम की चीज़ें नहीं होगी मेरे चैनल में। इरिश, सबसे पहले हम लोग इरिश के बारे में डिस्कस करते हैं। यह पतली घुमावदार संरचना होती है, इट इज सर्कुलर स्ट्रक्चर। अब ये इरिश क्या है गाइस, देखो डायग्राम में, ये रहा इरिश, ये दिख रहा है आपको, ये इधर से पीछे से होके आया है गाइस, ठीक है, ठीक है, ये पीछे से होके आया है, ये इरिश है, ठीक है, इसको हम लोग इरिश कह रहे हैं। ये पीछे से पूरा घूम के यहाँ तक आया है, इधर से स्ट्रक्चर घुमा हुआ है। तो मैंने यही बोला गाइस कि it is a circular structure, ये घुमावदार संरचना होती है। दूसरा बोला इसका मुख्य कार्य पीपल की आकृति को नियंत्रित रखना होता है। Its main function to size and maintain of pupil. ये पीपल क्या है गाइस, जो काला काला हिस्सा आपको आंखों में दिख रहा है उसके सेंटर में एक पॉइंट होता है, उसे जो पीपल्स कहते हैं। ये देखो, ये जरा, ये देखो, ये इरिश है, इधर से भी घूमी हुई है, इधर से भी इरिश घूमी हुई है। अब ये इरिश गाइस इस पीपल को ना, ये रही पीपल, इस प्यूपिल को सुरक्षा प्रदान करेगी, ठीक है, और उसका शेप भी मेंटेन करके रखेगी गाइस, ये चीज ध्यान रखना, क्योंकि ना ये इसको फैलने नहीं देती, ये पीपल का शेप जो है ना ये मेंटेन करके रखेगी, ठीक है। जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लीजिए गाइस इसका, इरिश का, फिर मैं आगे बढ़ता हूँ। मैं शॉर्ट वीडियो रखूंगा, लॉन्ग नहीं करूंगा इसको, आपको शॉर्टली सारी चीज़ें बता दूंगा जो जो इंपॉर्टेंट। इरिश क्लियर हुआ तो आगे बढ़ता हूँ। कोरोइड क्या होता है गाइस, डायग्राम देख लीजिए पहले। कोरोइड देखो गाइस, ये रहा आपका कोरोइड, ये दिख रहा है आपको, ये तो हमारा इरिश था ये वाला भाग, बट ये जो यहाँ पे आपको दिख रहा है ये कोरोइड होता है, ठीक है, ये कोरोइड वाला एरिया होता है, और ये कोरोइड जब आगे चल के ऐसे घूम जाता है थोड़ा सा, तो इसे हम लोग सिलेरी बॉडी कहते हैं, ठीक है। देखो पहले कोरोइड के बारे में डिस्कस करते हैं। कोरोइड जो होता है ये 0.2 mm मोटा होता है, इट्स थिकनेस इज 0.2 mm के समथिंग इसकी मोटाई होती है। यह नेत्र को ऑक्सीजन एवं न्यूट्रिशन देता है, it provide oxygen and nutrition to the eye, ठीक है। ये आई को सिंपली क्या करता है गाइस, हमारी Eyes को ना ये न्यूट्रिशन प्रोवाइड करता है, पीछे से लेके न्यूट्रिशन आता है यहाँ से, और न्यूट्रिशन लाके क्या करता है, सिंपली आई को देता है, ठीक है। तो आई को ऑक्सीजन और न्यूट्रिशन देने का काम किसका होता है, कोरोइड का होता है। 0.2 mm इसकी थिकनेस के साथ ये होता है। जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लीजिए गाइज आप लोग, फिर मैं आगे बढ़ता हूँ।
क्लियर हुआ? अब मैं यहाँ से आगे बढ़ रहा हूँ। Next guys ciliary body. Ciliary body क्या है? बोलना है जब कोरोइड अंदर की तरफ मुड़ जाती है तो इसे सिलेरी बॉडी कहते हैं। बोलना है when choroid round then it is called ciliary. Ciliary क्या है? देखो ये रहा जो ये आप आपको दिख रहा होगा यहाँ पे ये डायग्राम, ये लंबा सा कोरोइड है। कोरोइड आके चल के थोड़ा सा अंदर से मुड़ गया है। अगर आपको दिख रहा है ब्लैक वाला पार्ट, तो ये इसको मैंने सिलेरी बॉडी बोल दिया। थोड़ा सा मुड़ जाता है, मैंने लिखा भी है ये भैया कि जब कोरोइड अंदर की तरफ थोड़ा सा मुड़ जाता है तो इसे सिलेरी बॉडी कहते हैं। यह है Lens की आकृति को नियंत्रित। अब जो सिलेरी है ना, सिलेरी बॉडी होती है, ये हमारे इंटरनल जो Lens है ना, ये ये Lens जो है, इस Lens की आकृति को नियंत्रित रखेगी, ठीक है। पीपल की आकृति को कौन नियंत्रित रख रहा था? कोरोइड। जबकि जो Lens है, इस Lens की जो इसका शेप मेंटेन करके रखेगा सिलेरी बॉडी। जल्दी से आप लोग एक स्क्रीनशॉट इसका भी ले लीजिए सिलेरी बॉडी का, जल्दी से सिलेरी बॉडी का स्क्रीनशॉट ले लीजिए। नेक्स्ट, अब गाइस सबसे इंपॉर्टेंट इंटरनल स्ट्रक्चर, ठीक है, आंतरिक संरचना उसकी। यह नेत्र की आंतरिक परत जो है, यह नेत्र की सबसे अंदर वाली परत होती है, इसे Retina भी कहते हैं। It is a inner most layer of eyes, it is also called retina. Retina कौन सी है गाइस, ये देख लो, ये यहाँ पे पीछे वाली संरचना है ना, पीछे वाली जो लेयर है, ये देखो, ये रही Retina, इसे Retina कहते हैं। और गाइस ये बोल रहा है कि Retina नर्व से मिलकर, नर्व से बनी पतली परत होती है, एक नर्व होती है, इसमें नर्व सेल्स होती है। Retina made up thin layer of nerve, nerve cell से मिलकर बनी होती है। ये होती है ना पीछे वाली, यहाँ पे नर्व बॉडी, नर्व सेल्स आती है, नर्व सेल से मिलकर बनती है। नेक्स्ट चीज बोला है Retina के पास कुछ फोटो रिसेप्टर होते हैं जिन्हें रोड और कॉन्स कहते हैं। रोड और कॉन्स कहाँ पाए जाते हैं, ये क्वेश्चन पूछा गया है। रोड और कॉन्स कहाँ होते हैं? इनर लेयर में, Retina के अंदर रोड और कॉन्स होते हैं। डायग्राम देख लो, ये रहा आपका Retina. Retina को जब जूम करेंगे तो इस तरह से रोड और गोल गोल कॉन्स, फिर ये देखो ये कौन से, ये रोड है, रोड और कॉन्स हमें यहाँ पे दिखाई देंगे। तो गाइज याद रखना Retina के अंदर रोड और कॉन्स पाए जाते हैं। स्क्रीनशॉट ले लीजिए इसका जल्दी से, ठीक है। एक बार रिपीट कर देता हूँ, यह नेत्र की आंतरिक संरचना होती है, नर्व सेल से मिलकर बनी होती है, फोटो रिसेप्टर पाए जाते हैं, रोड और कॉन्स जिसे हम लोग कहते हैं। इसका स्क्रीनशॉट ले लिया हो तो मैं यहाँ से आगे बढ़ता हूँ। सबसे आखिरी और इंपॉर्टेंट भाग होता है गाइज Lens. Lens ठीक पीपिल के नीचे होता है। गाइज ये डायग्राम देख सकते हो, जो Lens है ना ये प्यूपिल है, हमारी जो Eyes की जो बीच में हल्का सा आपको हिस्सा दिखता है, पीपिल के ठीक नीचे Lens होता है। काम क्या होता है, यह प्रतिबिंब को फोकस करने का। अब मैं एकदम किधर भी देखूंगा तुरंत फोकस हो जाएगा। तो ये फोकस जो Eyes को है ना, फोकस जिस तरह से कैमरे को हम लोग टच करके फोकस करते हैं, इसी तरह से हमारे आई के अंदर Lens होता है जो कि फोकसिंग में मदद करता है। Lens खराब होता है, Lens में प्रॉब्लम होती है तो ठीक से दिख नहीं पाता, धुंधला धुंधला बुदरा बुदरा दिखता है। इसी तरह से कैमरे में भी होता है, यदि हम ठीक से फोकस नहीं करते हैं तो सेम प्रॉब्लम्स होती है गाइस। तो यहाँ पे आप लोगों की एक शॉर्टली डिस्कस किया गाइज, मैंने डिटेल से डिस्कस नहीं किया है, डिटेल से वीडियो में डाल दूंगा, बट आप लोगों के लिए सफिशियंट है। शॉर्ट नोट्स यहाँ पे दिए। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब किए बिना कोई नहीं जाएगा। चैनल सब्सक्राइब करो मत करो, पर मेरे चैनल में एक बार विजिट करके देखो, बहुत सारे लेक्चर हिंदी प्लस इंग्लिश में डले हुए हैं। और थैंक यू फॉर वॉचिंग। ये आपका अपना Indian Medical Lecture.